देखिए ये जो इंडी अलायंस तयार किया है इसका कोई असर होने वाला नहीं है ये सारे लोक मुंबई में आये हैं इनका केवल एक अजेंडा है मूदी जी को हटाओ पर ये अजेंडा क्यू है क्यूंकि सारी परिवारवादी पार्टियों की दुकानों को ताला लगाने का काम मूदी जी के कारण हो रहा है जो पार्टिया इनके परिवार की सेवा करती थी उन पार्टियों को लोग नकार रहे हैं और जो पूरे देश को परिवार समझ कर देश की सेवा करते हैं ऐसे मूदी जी को देश स्विकार रहा है और इसी दर से ये सारे लोग एकत्रित आय इनके पास ना नेता है, न नीती है, न नीयक है. इसलिए यह कितना भी प्रयास करें, तब भी लोगों के मन से मोदी जी को नहीं निकाल सकते, जिस प्रकार का करतुत्व, जिस प्रकार का नेत道्व मोदी जी ने देश को दिया है. और जिस प्रकार से मोदी जी के नित्रुत में देश आगे बढ़ रहा है गरीब कल्यान का अजेंडा इस देश में जिस प्रकार से मोदी जी के माध्यम से गरीबी को दूर कर रहा है और जिस प्रकार से हमारा देश चान की बुलंदियों को चू रहा है लोगों के मन में मूदी जी है, ये लोग कितने भी यहाँ पर रहे, कितना भी यहाँ पर विचार विमर्श करे, लेकिन इनके पास मूदी जी के लिए न कोई तोड़ है, न कोई नेता है सबसे बड़ी बात यह है, अभी तक पाच पारटिया दावा कर चुकी है प्रधान मंत्री के पद पर, ये प्रधान मंत्री पद का एक उम्मीदवार तैही नहीं कर सकते, और वैसे भी तैह करके करेंगे क्या, इनका एक भी उम्मीदवार ऐसा नहीं है, कि जो जनता के मन में बस सके, ये जनता जिसको मन से चाहे, इसलिए मुझे ऐसा लगता है, कि एक मीडिया इवेंट हो रहा है, और हम सब लोग उसको देख रहे हैं